In-depth चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ एक रिसर्च शेयर करने वाला हूं जो मैंने खुद भी की है और इसके बारे में काफ़ी लंबे समय से स्टडी भी करता आ रहा हूं। ये सीधे उन सभी लोगों से जुड़ा हुआ है जिन्हें sensorineural hearing loss है, यानी कान की नसों में समस्या है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं और आपको स्टेप बाय स्टेप पूरे सबूतों के साथ उस रिसर्च के बारे में बताऊं, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें, क्योंकि आज मैं आपको ऐसी जानकारी देने वाला हूं जो उन लोगों का sensorineural hearing loss वास्तव में कुछ डेसिबल इंप्रूव कर सकती है, जो सच में अपनी हेयरिंग को ठीक करने के लिए खुद भी एफर्ट कर रहे हैं और वो सारे नियमों का पालन कर रहे हैं जो मैंने इससे पहले वाले कई वीडियोस में आपको बताए हैं। दूसरी रिक्वेस्ट ये है कि आप चैनल के दूसरे वीडियोस को भी उतना ही सपोर्ट कीजिए जितना कि हेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस को करते हैं, खासकर बेड टाइम स्टोरी वाले सेक्शन को, क्योंकि यदि सब्सक्राइबर बढ़ते हैं लेकिन व्यूअरशिप घटती है तो चैनल की रेटिंग डाउन हो जाती है। और आप खुद सोचिए, जब व्यूज़ ही नहीं आएंगे तो मुझे यही लगेगा कि आप लोगों को वो जानकारियाँ पसंद नहीं आ रही हैं जो मैं आपको दे रहा हूँ। ऐसे में मुझे यूट्यूब को छोड़कर पूरा कंसंट्रेशन अपनी जॉब पर ही करना होगा। इसीलिए आप चैनल के दूसरे वीडियोस को भी देखें, इससे आपको भी कुछ नया सीखने को ही मिलेगा। अब आप सभी को कुछ बहुत ही ज़रूरी बातें बताना है, इसीलिए इस वीडियो को हिंदी और इंग्लिश के सबटाइटल्स के साथ बनाया गया है। तो आप सभी ने कुछ बातों पर गौर ज़रूर किया होगा। कोई भी चीज़ यदि संतुलित अवस्था में है, यानी कि बैलेंस्ड है, तो ही वो हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित होती है। जैसे कि लोहे से बनी हुई गोली किसी की जान ले सकती है और उसी लोहे से बने हुए सर्जिकल उपकरणों से किसी की जान बचाई जा सकती है। जिस तरह सही इंटेंसिटी की लाइट से हमें चीज़ों को देखने में आसानी होती है, लेकिन यदि इसी लाइट की इंटेंसिटी बहुत अधिक बढ़ा दिया जाए या फिर एक सीमा से अधिक बढ़ा दिया जाए तो यह हमारी आंखों को ख़राब कर सकती है, हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा और हम परमानेंटली ब्लाइंड भी हो सकते हैं। इसी तरह एक जहर, मान लीजिए सांप का जहर इंसान की जान लेता है, लेकिन उसी जहर से एंटीडॉट और एंटीवेनम बनाकर इंसानों की जान बचाई जाती है। साथ ही सांप का जहर कई दवाओं में भी उपयोग किया जाता है, खासकर कैंसर की दवाओं में। और इसी तरह साउंड यानी कि ध्वनि हमें सब कुछ सुनने में समर्थ बनाती है, लेकिन तब तक जब तक कि एक संतुलित मात्रा में है। यदि साउंड की इंटेंसिटी यानी कि तीव्रता एक सीमा से कम होगी तो हम कुछ नहीं सुन पाएंगे, और यदि ये एक सीमा से तेज होगी तो यह हमारी सुनने की क्षमता को नष्ट कर देगी और तब भी हम कुछ भी नहीं सुन पाएंगे। यह सब बताने का अर्थ केवल इतना है कि चीज़ें जब संतुलन में होती है केवल तभी वो हम सभी को फ़ायदा पहुंचा सकती हैं। अब हम सब कुछ छोड़कर केवल साउंड पर फोकस करते हैं।
तो आपने अल्ट्रासाउंड के बारे में सुना होगा। आम लोगों के लिए ये केवल एक इमेजिंग टेक्निक है, जिसमें साउंड की सहायता से हमारे इंटरनल ऑर्गन्स, टिश्यूज़ और अदर स्ट्रक्चर की पिक्चर ली जाती है। आपने इसे खासतौर पर प्रेग्नेंट लेडीज़ के साथ देखा होगा। इसे सोनोग्राफी भी कहा जाता है और अल्ट्रासाउंड से निकली हुई इमेजेस को सोनोग्राम कहते हैं। इमेजिंग के अलावा अल्ट्रासाउंड को हार्ट या नसों में ब्लॉकेज का पता लगाने के लिए, दर्द या सूजन का कारण जानने के लिए, लंप यानी कि शरीर में होने वाली गठानों में अंतर करने के लिए भी उपयोग किया जाता है। अल्ट्रासाउंड से हमें यह पता लग सकता है कि कोई गठान नॉर्मल है या कैंसर वाली। इसी तरह कई फिजियोथेरेपिस्ट अल्ट्रासाउंड से गर्दन, कंधे, घुटने और शरीर के कई हिस्सों का दर्द और सूजन भी दूर करते हैं। इसका मतलब यह है कि यदि साउंड सही मात्रा में है तो यह हीलिंग प्रॉपर्टीज़ यानी शरीर को ठीक करने का गुण भी रखता है। अब मैं आपको एक बहुत ही अच्छे एक्सपेरिमेंट की जानकारी देने वाला हूँ जो पौधों पर किया गया था। वैसे तो एक्सपेरिमेंट हज़ारों जगह और हज़ारों बार किया गया है और हर बार इसकी फाइंडिंग्स लगभग एक जैसी ही रही हैं, लेकिन फिर भी आप इसे जानेंगे तो आपको एक नई उम्मीद मिलेगी। दरअसल कई वैज्ञानिकों ने दो बिल्कुल एक जैसे पौधे लिए, उन्हें एक जैसी परिस्थितियों में रखा, खाद, पानी, सनलाइट सब कुछ एक जैसा। इनमें से एक पौधे को एक खास फ्रिक्वेंसी, एक खास हर्ट्स का क्लासिकल साउंड सुनाया गया। क्लासिकल को आप इस तरह समझिए जैसे भारत का शास्त्रीय संगीत, जैसे कि सितार जैसे इंस्ट्रूमेंट पर बजाया जाने वाला ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसमें तार लगे रहते हैं और अलग-अलग फ्रिक्वेंसीज का साउंड भी पैदा होता है, जो आजकल के म्यूज़िक की तरह कानों में नहीं चुभता बल्कि मन को शांत करता है। तो इन प्रयोगों में एक पौधों को कुछ खास फ्रिक्वेंसी का साउंड सुनाया गया और दूसरे पौधे को या तो बिल्कुल साइलेंट कमरे में रखा गया या ऐसा साउंड सुनाया गया जो कि बहुत परेशान करता है, जैसे कि डीजे का साउंड। यह सुनकर अब आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे, क्योंकि जिस पौधे को या जिन भी पौधों को हीलिंग या क्लासिकल साउंड सुनाया गया था, उन पौधों की वृद्धि दर तेज़ हो गई, उनमें पैथोजेंस यानी कीड़े मकोड़ों और बीमारियों के लिए प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस काफ़ी बढ़ गया। साथ ही आश्चर्यजनक रूप से वो पौधे ड्रॉट यानी कि ऐसी परिस्थितियां जिनमें पौधों को पानी नहीं मिल पाता या सूखा पड़ जाता है, ऐसी परिस्थितियों में भी उन पौधों की वृद्धि दर जारी रही। साथ ही कई तरह की फसलों को भी ये साउंड यानी कि क्लासिकल म्यूज़िक या फिर healing sound सुनाया गया और इससे फसलों की उपज बढ़ गई। पर हेक्टेयर पर पहले से कहीं ज़्यादा पैदावार होने लगी, वो भी कम पानी, कम खाद और कम पेस्टिसाइड्स के साथ। इस प्रयोग को मैंने भी दो पौधों के साथ दोहराया और रिजल्ट वही रहे।
अब जो दूसरा पौधा था जिसे साइलेंट कमरे में या परेशान कर देने वाले साउंड पर रखा गया था, उस पौधे की वृद्धि दर कम हो गई, वो बड़ा ही नहीं हुआ, वो मुरझाया हुआ लगने लगा। उसमें फ्लावर या फ्रूट जर्मिनेशन भी बहुत धीमी गति से शुरू हुआ और कुछ ही दिनों में उसमें छोटे मोटे कीड़े लग गए और फाइनली वो पौधा मर गया। इस प्रयोग से फिर से यह कंफर्म होता है कि चीज़ें तभी फ़ायदा देती हैं जब वो संतुलन में हो और साउंड में हीलिंग और डिटेरियोरेटिंग यानी कि शरीर को ठीक करने वाली और शरीर को ख़राब करने वाली दोनों प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इस शोध को आप इंटरनेट पर आसानी से खोज सकते हैं क्योंकि इसे हज़ारों बार दोहराया गया है। अब एक और तथ्य जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो हमेशा से आपके सामने था, लेकिन पहले आपने ध्यान नहीं दिया। वो तथ्य ये है कि साउंड दरअसल मॉलिक्यूल का एक खास पैटर्न में होने वाला vibration यानी कि कंपन है। ऐसा नहीं है कि साउंड को हमारे केवल कान ही महसूस कर सकते हैं या केवल कान ही सुन सकते हैं, बल्कि साउंड को हमारा पूरा शरीर, इसका एक एक अंग और यहाँ तक कि एक एक कोशिका भी महसूस करती है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको हंड्रेड परसेंट Hearing Loss है या कि फिफ्टी परसेंट। आपके कान की एक एक कोशिका साउंड को महसूस करती है और इसे आप अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर सकते हैं, यानी कॉकलिया के हेयर सेल्स को फिर से जीवित करने के लिए। हंड्रेड परसेंट ना सही, लेकिन कुछ परसेंट रीग्रो कर सकते हैं। इससे आपकी हेयरिंग में कुछ डेसिबल का फ़ायदा या फिर इम्प्रूवमेंट तो ज़रूर होगा। और इस काम को केवल वही लोग कर पाएंगे जो कि मेहनती हैं, जो चमत्कारों की उम्मीद की जगह खुद मेहनत करके अपनी लाइफ को इम्प्रूव करने में विश्वास करते हैं। इससे पहले मैं आप सभी को खाने पीने, दवाओं और बाकी चीज़ों से संबंधित जानकारियाँ दे चुका हूँ, आगे भी देता रहूँगा। लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जिसे आजमाने के लिए आपको एक पैसा भी खर्च नहीं करना है। आप इसे कभी भी, कहीं भी और कैसे भी कर सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको कितना Hearing Loss है, चाहे आप बिल्कुल भी ना सुन पाते हों, लेकिन तब भी ये अपना असर दिखाएगी, क्योंकि साउंड एक मैकेनिकल एनर्जी है और मैकेनिकल एनर्जी यानी कि यांत्रिक ऊर्जा हर चीज़ पर अपना असर डालती है। और इस विधि को करने के लिए आपको केवल एक मोबाइल चाहिए, सस्ता या फिर महंगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। साथ ही एक हेडफोन और थोड़ा सा समय, दिन में पंद्रह या बीस मिनट। अगर आपके पास समय कम है तो सुबह पंद्रह मिनट या फिर रात में पंद्रह मिनट, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हों। अगर आप सारे नियमों का पालन करते हुए उसमें यह भी जोड़ लेते हैं तो याद रखें कई लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। अब वो साउंड क्या है, कैसा है, ये मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। इनफैक्ट अगले वीडियो में उस साउंड को अपलोड भी कर दूंगा, ताकि दिन में जब भी आपके पास समय हो आप पंद्रह या बीस मिनट शांति से बैठकर उसे सुनें और ओवर द टाइम इम्प्रूवमेंट महसूस करें।
अब वीडियो के अंत में मैं आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल के सभी वीडियोस को सपोर्ट करें, नहीं तो रेटिंग डाउन हो जाएगी और मुझे यूट्यूब छोड़ना होगा। मैं आप सभी के लिए ही अपने बिजी शेड्यूल में से इतना समय निकालता हूं और रिसर्च बेस्ड ऑथेंटिक जानकारियाँ देता हूं, इसलिए आप सभी के सहयोग की अपेक्षा भी करता हूं। तो अब अगले वीडियो में मिलते हैं और अगर आप चाहें तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। And thanks for watching this video.